Hello guys, welcome to my YouTube channel Extreme Ritik. इस वीडियो में हम बात करेंगे iiFL Market में अगर आप स्टॉप लॉस और टारगेट एक साथ लगाना चाहते तो कैसे लगाएंगे वो हम आपको बताएंगे। So first of all please subscribe my YouTube channel and press the bell icon. अगर आपने iiFL Market में अभी तक अपना अकाउंट क्रिएट नहीं किया होगा तो लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। और अगर आपको अकाउंट ओपनिंग वीडियोस देखना है तो आप हमारे प्लेलिस्ट में जाइए, डीमैट अकाउंट ओपनिंग वीडियोस आपको यहाँ पे मिलेगी और इसमें आपको iiFL के ऊपर वीडियो मिलेगा। ये रहा, सिंपल आप ये वीडियो देख करके अपना अकाउंट क्रिएट कर लीजिएगा, ठीक है। अगर आप डिस्क्रिप्शन के लिंक का यूज़ करेंगे तो आपको एक्स्ट्रा बोनस मिलेगा। अब जैसे ही हम इस एप्लीकेशन को ओपन करेंगे, हम अपना पासवर्ड डाल के इसको लॉगिन कर लेते हैं। लॉगिन करने के बाद एक्नॉलेज पे हम लोग क्लिक करेंगे, then यहाँ पे स्किप करते हैं इसको फ़िलहाल। फॉर एग्जांपल हम यहाँ पे अडानी का कुछ शेयर लेना चाहते हैं और उसी में हम लोग स्टॉप लॉस लगाना चाहते हैं, ठीक है। तो हम बाई पे क्लिक करें। यहाँ पे कितने क्वांटिटी में आप लोग बाई करना चाहते वो आप लोग डाल लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे आपको डिस्क्लोज क्वांटिटी करना है कि आप कितनी क्वांटिटी क्लोज करना चाहते डायरेक्ट, ठीक है। तो आप यहाँ पे क्वांटिटी क्लोज करना है तो वो आप लोग डाल लीजिएगा, ठीक है। और किस प्राइस में ख़रीदना चाहते ये भी आप लोग यहीं पे डाल सकते। और यहाँ पे देखिए आपको एसएल मिलेगा, ठीक है। ऊपर में एसएल पे आप लोग क्लिक करना है और आपको यहाँ पे एसएल डाल लेना है कि आपका कितना एसएल रहना चाहिए। फॉर एग्जांपल तीन हज़ार पैंसठ का इसका प्राइस चल रहा है, तो एसएल हम सोचते कि हम इसको तीन हज़ार में लगाना चाहते हैं, तो हम सिंपल तीन हज़ार का एसएल यहाँ पे लगा दिए। कितनी क्वांटिटी हम स्टॉप लॉस में लगाना चाहते हैं वो आप लोग यहाँ पे डाल लीजिएगा, ठीक है, कि कितनी एग्जिट होना चाहिए। और सिंपल आप इस तरीके से जो है बाय पे क्लिक करिएगा तो डायरेक्ट आपका जो स्टॉप लॉस रहेगा वो लग जाएगा, ठीक है। और यहीं पे होता क्या है कि अब डायरेक्ट तो आप लोग स्टॉप लॉस लगा लेंगे, बट टारगेट लगाने के लिए आप जैसे ही एंट्री लेंगे, एंट्री के बाद ही आप लोग टारगेट लगा सकते हैं, ठीक है। तो जब आपका एंट्री हो जाएगा, आपने स्टॉप लॉस लगा दिया, उसके बाद आपको एग्जिट करने के लिए क्या करना है कि आपको अपनी पोजीशन पे जाना है और आपको एग्जिट पे क्लिक करना है, ठीक है। एग्जिट पे क्लिक करने के बाद जैसे आपको ऑप्शन मिलता है ना कि एग्जिट करना है आपको, तो वहाँ पे लिमिट प्राइस रहता है, ठीक है। तो आपको लिमिट प्राइस डाल लेना है। फॉर एग्जांपल तीन हज़ार तिरसठ का है तो हमारा टारगेट है तीन हज़ार दो सौ, तो आप एग्जिट पे जाके तीन हज़ार दो सौ, अब डिपेंड करता है, मैं आपको एग्जांपल बता रहा हूँ, ठीक है। तो आपको अपना एग्जिट प्राइस में प्राइस डाल लेना है और आपको सिंपल एग्जिट पे क्लिक करना है। जब वो तीन हज़ार दो सौ पे जाएगा ऑटोमेटिक वो एग्जिट हो जाएगा और स्टॉप लॉस हमने आपको पहले बता दिया, ठीक है। हो सकता है थोड़ा सा आपको कन्फ्यूज़न होगा, किस चीज़ में कन्फ्यूज़न हो सकता है, स्टॉप लॉस में तो आपको कन्फ्यूज़न नहीं होगा, बट एग्जिट के टाइम पे क्या करना है, आपको अपनी पोजीशन पे जाना है, ठीक है। ऑर्डर्स पे आप लोग जाएंगे ना तो यहाँ पे आपका पोजीशन आ जाता है, ठीक है। आप पोजीशन पर जब आप लोग जाएंगे तो यहीं पे आपको एग्जिट करने का जब ऑप्शन मिलेगा, आपको वहाँ पे लिमिट प्राइस रहेगा ना, तो वहाँ पे आपको अपना लिमिट प्राइस डाल लेना है कि आपका वो कितने में स्टॉप लॉस मतलब कितने का टारगेट रहना चाहिए आपका, समझ लीजिए टारगेट प्राइस रहता है, ठीक है। एग्जिट कितने लिमिट में होना चाहिए आपको, तो वो आप लोग डाल लीजिएगा, आपका वो टारगेट भी लग जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोग जो स्टॉप लॉस और टारगेट लगा सकते iiFL Market में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय माता दी।